नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज फिर हमारी डिस्कशन रहेगी MBBS के ऊपर, क्योंकि MBBS का जो एडमिशन प्रोसेस है शेंगन कंट्री और यूरोपियन कंट्रीज़ में ऑलरेडी ओपन हो चुका है। तो अगर आपकी डेस्टिनेशन शेंगन कंट्री है या यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, MBBS वहाँ से अगर जाकर आपने करनी है तो आपको आज से ही इसकी तैयारी करनी पड़ेगी, क्योंकि बहुत सारे शेंगन कंट्रीज़ के ऑलरेडी पोर्टल ओपन हो चुके हैं। अगर आपने वहाँ पर अपना एडमिशन या अपना वीज़ा अप्लाई करना है तो बहुत सारी वीडियोस हैं हमारे चैनल के ऊपर MBBS से रिलेटेड। तो मैंने बहुत सारी वीडियोस में हर टाइम मैं ये चीज़ रिपीट करता हूँ कि जो आम प्रमोटेड कंट्रीज़ हैं यहाँ पर, जो कि भेड़ चाल जैसा है, उनमें तो हर एक लोग, हर एक कंसल्टेंट चलता फिरता एजेंट भी भेज देता है, क्योंकि वहाँ का कोई क्राइटेरिया नहीं है एडमिशन्स का। हर स्टूडेंट्स को इजीली वहाँ पे एडमिशन मिल जाता है, कोई उनके पैरामीटर्स नहीं है, तो आप वहाँ पर इजीली एडमिशन्स ले सकते हैं। वो कौन सी कंट्रीज़ हैं, चाहे वो रशिया को लेकर चलो, चाहे आप चाइना को लेकर चलो, यूक्रेन को लेकर चलो, चाहे आप बेलारूस को लेकर चलो, चाहे जॉर्जिया, आर्मीनिया या अजरबैजान को लेकर चलो, चाहे उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान को लेकर चलो, ये जितनी भी मैंने कंट्रीज़ बताई हैं, इवन साउथ अमेरिकन कंट्रीज़ को लेकर चलो, तो यहाँ पर जो एडमिशन क्राइटेरिया इन कंट्रीज़ का, इस कंट्रीज़ में भेड़ चाल जैसा सिस्टम है। बच्चे को देख बच्चे जाते हैं कि वो चाइना में करने के लिए बच्चा MBBS जा रहा है, तो इन कंट्रीज़ को क्यों नहीं प्रमोट करते हैं हमारे कंसल्टेंट? ये शेंगन कंट्रीज़ हो गई या यूरोपियन कंट्रीज़ हो गई, उसके पीछे कोई रीज़न है, वो रीज़न भी मैं डिस्कस करूँगा। रीज़न ये है रीज़न ये है कि यहाँ पर जो एडमिशन प्रोसेस है, एक तो बड़ा डिफ़िकल्ट है, इजी नहीं है, उनके पैरामीटर्स हैं एडमिशन्स के लिए, और दूसरा वीज़ा का, क्योंकि जितनी भी मैंने पहले जो कंट्री डिस्कस की है जहाँ भेड़ चाल जैसा सिस्टम रहता है, वहाँ पे वीज़ा की कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, हर एक पर्सन को हंड्रेड परसेंट वीज़ा है। तो यहाँ पे पैरामीटर्स हैं एडमिशन्स के भी, वीज़ाज़ के लिए भी। तो कंसल्टेंट क्या सोचता है, जिसमें उसको इजी अर्निंग आ जाए, तो कहता है कि बच्चे को हम वहाँ भेज देते हैं, हमें क्या है कि बच्चे ने जाके अपने आप देखे आगे डॉक्टर बनना है, डॉक्टर बन के बनते हैं वहाँ से भी, मैं ये नहीं कहता, लेकिन अगर आप अच्छी कंट्री से MBBS करते हैं तो आपको अच्छे प्लेटफॉर्म मिल सकते हैं। तो ये जो मैं कंट्रीज़ डिस्कस कर रहा हूँ, इन कंट्रीज़ से वर्ल्ड वाइड स्टूडेंट्स आते हैं। इन कंट्रीज़ में मैक्सिमम स्टूडेंट्स कहाँ के हो सकते हैं, मैं उसके बारे में भी डिस्कस करूँगा। वो कंट्रीज़ हैं जो फुली डेवलप्ड हैं, मतलब उनको अपनी कंट्रीज में जब एडमिशन्स नहीं मिलता है, जैसे जर्मन वाला स्टूडेंट जर्मन में पढ़ रहा है, तो जब उसको MBBS में अपनी कंट्री में एडमिशन नहीं मिलता तो देन वो प्रेफर्ड किन कंट्रीज़ को करता है जो उसके साथ में लगी हुई हैं। कौन सी कंट्री, ये जो मैंने यूरोपियन या शेंगन कंट्री है जिनके अंदर बजट अप्रोप्रिएट है, एडमिशन उनको ईजिली मिल जाती है, तो वो उनको प्रेफर करता है जर्मन वाला स्टूडेंट। तो वो बजट देखता है कि हाँ, अगर मेरा बजट अनदर पोलैंड का है दस हज़ार यूरो का, या हंगरी का है सोलह हज़ार यूरो का, या चेक का है चौदह हज़ार यूरो का, या लाटविया लिथुनिया इस्टोनिया का है दस हज़ार से बारह हज़ार यूरो का, या स्लोवाकिया का है, तो वो फिर उन कंट्रीज़ को प्रेफर करता है। अगर उसका बजट कम रहता है, कहता है कि मेरा बजट पचपन सौ या छः हज़ार यूरो का है, तो वो फिर रोमानिया की ओर भागता है। जहाँ अगर उसका बजट आठ हज़ार यूरो आ जाता है फिर वो बुल्गारिया को देखता है। अगर इससे ज़्यादा बढ़ जाता है नाइन थाउजेंड यूरो का या दस एट से नाइन थाउजेंड यूरो का, फिर वो क्रोएशिया को देखता है। इसी तरीके से जो बच्चे यूके में ऑलरेडी सेटल्ड हैं या यूके के सिटीजन्स हैं, उनको भी जब वहाँ पे एडमिशन नहीं मिलती तो वो कौन सी कंट्री को तवज्जो करती है, वो ये देखते हैं कि यूके की पहले सबसे पहले देखते हैं कि कौन कौन सी कंट्री कॉलोनीज रही हैं जहाँ पर इंग्लिश में मतलब MBBS पढ़ाई जाती है, तो उनकी ऑफिशियल लैंग्वेज लाइक इंग्लिश जैसी हो, और साथ में उनके यूनिवर्सिटी जो यूके के अंदर उनके कैंपस उन कंट्रीज़ के अंदर हो, तो वो प्रेफर्ड किनको करते हैं, वो करते हैं साइप्रस को और माल्टा को। तो वहाँ पर भी MBBS करवाई जाती है माल्टा और साइप्रस में। जो बच्चों का ड्रीम यूके में पढ़ने का है MBBS करने का, लेकिन वहाँ पर एडमिशन्स नहीं होता क्योंकि उसके लिए 85% चाहिए, फिर आपका आईएलटीएस भी साढ़े छः सात बैंड चाहिए, फिर कुछ यूके की यूनिवर्सिटी यूकैट भी लेती हैं, एम कैट जैसा भी एग्ज़ाम है उनका, वो क्लियर करना पड़ता है, फिर जाके एडमिशन मिलता है। अगर वो बच्चा जब फुलफिल नहीं कर पाता, चाहे वो इंटरनेशनल स्टूडेंट चाहे वो डोमेस्टिक स्टूडेंट है, तो फिर वो इन कंट्रीज़ को में भागता है, साइप्रस में या किसमें, माल्टा में। तो वहाँ पर जो यूके के यूनिवर्सिटीज़ के कैंपस हैं वहाँ पर, जहाँ पर आप MBBS कर सकते हैं, या उनका एक कैंपस जो यूके वाला वो माल्टा के अंदर इस्टेब्लिश्ड है, तो वहाँ की जो फीस है वो भी पच्चीस हज़ार यूरो से स्टार्ट होकर तीस हज़ार यूरो के बीच की है। अगर आप अपना बजट इतने में अफोर्ड कर सकते हैं तो उन कंट्रीज़ में भी आपको एडमिशन मिल सकता है। और मैं ये फिर मोटिवेशन नहीं दूंगा कि अगर आपने उस कैंपस से अपनी MBBS कर ली है तो अभी आप पी लैब इमीडिएटली क्लियर कर लेंगे, उसका पासिंग परसेंटेज बहुत अच्छा है, उसका एक कैंपस वहाँ पे, ऐसे मोटिवेशंस नहीं दूंगा। लेकिन ये है कि आपको एक पूरे का पूरा मैं कंटिनेंट का मोटिवेशन दे सकता हूँ कि आप पूरे कंटिनेंट में सेटल हो सकते हैं। इवन आप साइप्रस में या माल्टा में वहाँ पे एज ए डॉक्टर प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो अभी इवन आज की डेट में अगर आपने यूरोपियन कंट्रीज़ में माइग्रेशन लेनी है तो it is very difficult. Directly migration लेना बहुत ही डिफ़िकल्ट है क्योंकि उनके पास अभी तक दो तीन कैटेगरी के ऑप्शंस ही हैं। वो कौन से हैं? एक तो इन्वेस्टमेंट है जिसको हम गोल्डन वीज़ा कहते हैं, उसके अंदर थ्री हंड्रेड थाउजेंड मतलब तीन सी आर तीन करोड़ तक की कोई प्रॉपर्टी अगर परचेज करता है कुछ शेंगन की चार पांच कंट्री है तब जाकर गोल्डन वीज़ा मिलता है। तो ये this is the first route to enter in Schengen countries. Second route क्या है? उन्होंने ब्लू कार्ड इंट्रोड्यूस किया है जो हाईली स्किल्ड हैं, जो हाईली स्किल्ड हैं, अगर आपको आपको कोई एम्प्लॉयर है यूरोपियन कंट्रीज में अप्रोप्रिएट सैलरी दे दे, आप हाईली स्किल्ड हैं तो उस रूट को यूज़ करते हैं। तो थर्ड रूट है वहाँ पे एंट्री के लिए स्टूडेंट का, that is the easiest route है शेंगन के अंदर एंट्री के लिए। अगर आप स्टूडेंट के रूट के थ्रू इन शेंगन कंट्रीज़ में एंट्री लेते हैं, यूरोपियन कंट्रीज़ में एंट्री लेते हैं, तो, तो आपको एक बड़ा प्लेटफॉर्म मिलता है 26 कंट्रीज़ का। एक वीज़ा के ऊपर you can access a 26 countries. तो अभी ये देख लीजिए कि अगर आपको इन 26 कंट्री का प्लेटफॉर्म मिलता है तो आपको कितनी अपॉर्चुनिटीज़ हैं। जब आप इनसाइड होते हैं इन कंट्रीज़ में तो अपनी स्टडी के बाद पोस्ट स्टडी परमिट भी है MBBS वाले स्टूडेंट्स के लिए। तो ये ये छोटी मोटी कंट्री में या चाइना, रशिया, यूक्रेन, वहाँ पे कोई पोस्ट स्टडी परमिट नहीं। इवन ड्यूरिंग स्टडी आप अपना पार्ट टाइम वर्क कर सकते हैं उन कंट्रीज़ के अंदर, वो भी अलाउ है। Even after completion of study उनके पैरामीटर्स हैं कि अगर आपको यहाँ पर कोई भी एम्प्लॉयर जॉब ऑफर कर देता है तो even that you can settles there. वो भी नहीं है तो एज ए सेल्फ एम्प्लॉयड भी आप उन कंट्री में सेटल हो सकते हैं। ये शेंगन कंट्री जहाँ पर भी आप स्टडी करने के लिए जाते हैं, किसी भी एक्स वाई जेड की इन्वेस्टमेंट करके ट्वेंटी सौ, दस हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार या अपनी क्लिनिक खोल के भी सेटल हो सकते हैं। तो अभी आप कंपेयर करें कि कितने बेनिफिट्स हैं शेंगन कंट्रीज़ में या यूरोपियन कंट्रीज़ में एडमिशन लेने के। तो मैंने इटली की भी मैंने डिस्कशन किया है, इटली के भी अंदर आठ नौ यूनिवर्सिटीज़ है, बट वहाँ पर एडमिशन लेना बहुत मुश्किल है। आई मैट का टेस्ट है, उसकी वीडियोस बहुत सारी मेरे पास हैं, देना है तो आप, हम ज़रूर आपको असिस्ट करेंगे। तो आज जो हमारी डिस्कशन है वो है रोमानिया के MBBS के ऊपर। तो इसको मैं बार बार आपको बताता हूँ कि इन कंट्रीज़ में तवज्जो करो, इवन अगर आपका बजट शेंगन का भी नहीं है, क्योंकि यहाँ पर पचपन सौ यूरो से फीस स्टार्ट होकर सेवन थाउजेंड तक की फ़ीस है, डिपेंड कौन सी यूनिवर्सिटीज़ में जा रहे हैं। और ये भी मैंने आपको बता दिया है, जब तक आप अपनी छः साल की MBBS कंप्लीट करेंगे तब तक ये भी रोमानिया भी शेंगन का मेंबर बन जाएगी, तो कितना बड़ा बेनिफिट हो जाएगा। तो एडमिशन क्राइटेरिया क्या है? एडमिशन के लिए यहाँ पर हर एक बच्चे को एडमिशन मिल सकता है विदाउट एनी प्रॉब्लम। इतना इजी भी नहीं है जितना मैं बता रहा हूँ। अगर बाई चांस आपको एडमिशन में प्रॉब्लम आती है तो वो फर्स्ट ईयर आपको प्रिपेरेटरी प्रोग्राम दे देते हैं, आपको प्रिपरेशन करने के लिए कि आप पहले साल एक फिर प्रिपेरेटरी प्रोग्राम करें, फिर आपकी MBBS स्टार्ट होगी। तो उनके एक पैरामीटर्स हैं, वहाँ पर भी पॉइंट बेस्ड सिस्टम है, आपके हर एक चीज़ के पॉइंट्स देखे जाते हैं, उसके बाद सिलेक्शन होती है, मेरिट बनती है, क्योंकि हर एक यूनिवर्सिटीज़ की कैपेसिटी है वहाँ पर।
MBBS के लिए। किसी यूनिवर्सिटीज़ में 50 स्टूडेंट साल के लेते हैं, कोई 200 लेती है, कोई 250 लेती है, कोई 300 लेती हैं, जितनी भी वहाँ पर यूनिवर्सिटीज़ हैं। तो हम एक यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन बच्चे का नहीं अप्लाई करते हैं, हम जितने भी 3-4 यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ पे बच्चे का एडमिशन अप्लाई करते हैं। तो वो एडमिशन का उनका क्राइटेरिया क्या है, वो उनकी मेरिट कैसे बनती है, पॉइंट बेस्ड सिस्टम क्या है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बच्चे के दे आर प्रेफरिंग उनको जिनके परसेंटेज अच्छे हैं। देखो 60-65 तो मिनिमम है, जितने ज़्यादा होंगे तो उसको प्रायोरिटी मिलेगी। अगर बच्चा बैचलर है, रिपीट कर रहा हूँ, यहाँ पे नीट नूट की रिक्वायरमेंट नहीं रहती इन कंट्रीज़ में। हाँ, इंडिया में आके प्रैक्टिस करनी है तो फिर नीट सर करके ही जाना पड़ेगा अगर आपने इंडिया में आना। तो दूसरा, अगर आप बीएससी की हुई है, बैचलर की हुई है, तो उसके और एक्स्ट्रा पॉइंट है, वो प्लस टू की बजाय बैचलर वाले को ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं, फिर परसेंटेज भी देखते हैं तो उसके भी पॉइंट मिलते हैं। इसी तरीके से इंग्लिश प्रोफिशेंसी, आपकी इंग्लिश प्रोफिशेंसी है, इंग्लिश प्रोफिशेंसी आइदर आप वो अपनी इंग्लिश प्रोफिशेंसी थ्रू जो भी इंटरनेशनल एग्जाम्स होते हैं, चाहे वो आईएलटीएस है, चाहे आपका टॉफल है, उसको देखने के बाद वो उसके पॉइंट्स भी देते हैं। जहां आपकी लास्ट स्टडी इंग्लिश मीडियम में है, वो आपके परसेंटेज देखते हैं इंग्लिश के अंदर, आपके प्लस टू के अंदर कि आपने इंग्लिश में इतने परसेंट गेन किए हुए हैं, उसके ऊपर असेसमेंट है। कुछ यूनिवर्सिटीज़ बच्चों की Skype इंटरव्यू लेती हैं, कोई एंट्रेंस एग्जाम नहीं है वहाँ पर, Skype इंटरव्यू लेती हैं, उसके अंदर बच्चे को जज करती हैं, तो उसके भी पॉइंट बनते हैं। ये सारी चीज़ें देखने के बाद फिर कुछ यूनिवर्सिटीज़ के स्पेसिफिक मेडिकल रिक्वायरमेंट रहती है कि आपने अपना मेडिकल भी अपनी कंट्री से करवा कर देना है। उसके अंदर बहुत सारे मेडिकल की कैटेगरीज हैं कि ये ये चीज़ें आपने टेस्ट है, आइज़ टेस्ट है आपका, साइको टेस्ट है आपका, बाकी एच आई वी एरा वगैरह तो टीबी का तो आम है ही है, ये सारे टेस्ट है, उसका भी प्रॉपर फॉर्म है। आपकी पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट, आपके जितने भी एकेडमिक डॉक्यूमेंट हैं, ये सारे के सारे लीगलाइज्ड होने चाहिए। कहाँ से? जो मिनिस्ट्री ऑफ पटियाला हाउस है, अपोस्टाइल जिसको कहते हैं, उसकी मेरी एक सेपरेट वीडियो आप देख सकते हैं कि आप अपने डॉक्यूमेंट अपोस्टाइल कैसे करवा सकते हैं। तो आपकी पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट पीसीसी कैसे लेते हैं पासपोर्ट ऑफिस की, उसके भी अलग से रिक्वायरमेंट रहती है, वो भी साथ में आपने भेजनी है। तो ये साथ में कुछ यूनिवर्सिटीज़ आपका मोटिवेशन लेटर भी मांगती हैं कि आप पढ़ने के लिए आ रहे हैं, एक अपना मोटिवेशन लेटर भी भेजिए। ये सारे डॉक्यूमेंट देखने के बाद, वो सब चीज़ों को देखने के बाद, बच्चों के पॉइंट देने के बाद, फिर वो मेरिट बनाने का, फिर बच्चों को एडमिशन मिलता है। जिन बच्चों के परसेंटेज अच्छे हैं, सारा कुछ अच्छा है, देने का एडमिशन में, जिनको नहीं मिलता तो वो उनको प्रेफर कर देते हैं कि आपको प्रीपेटरी प्रोग्राम लगेगा, एक साल आपको प्रीपेटरी करना पड़ेगा, फिर आपकी MBBS स्टार्ट होगी। तो हम ये टेक्निकल हैं, हम इन कंट्रीज़ में रेगुलर काम कर रहे हैं, हमें मालूम है। तो ये वाला जो रोमानिया हुआ, बुल्गारिया हुआ, इसको क्रोएशिया हुआ, कोई कंसल्टेंट प्रमोट नहीं करेगा क्योंकि बहुत टफ है। वो कहेगा कि छोड़ो यार क्या करना है। तो आपको इन कंट्रीज़ में जाना चाहिए, इनमें बहुत बेनिफिट है। इवन कुछ वहाँ की यूनिवर्सिटी आपका इलेवेंथ का भी सर्टिफिकेट मांगती हैं, आपका डेट ऑफ बर्थ भी और इलेवेंथ का भी सर्टिफिकेट, इलेवेंथ का भी आपने मार्कशीट देनी है। डिपेंड है आप कौन सी यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई कर रहे हैं। तो ये सब डॉक्यूमेंट आ जाते थे। कुछ यूनिवर्सिटीज़ में ये डॉक्यूमेंट रोमानियन लैंग्वेज में ट्रांसलेशन कराने, वो सारी हेडेक हमारी है, हमने सारा कुछ कराना, आपने सिर्फ हमें डॉक्यूमेंट देने हैं। तो उसके बाद आपका वहाँ पे एडमिशन होता है। एडमिशन के बाद आप अपनी वहाँ से MBBS करने के बाद पूरे के पूरे यूरोपियन कंटिनेंट को इनकैश कर सकते हैं अगर आप यूरोप से स्टडी करते हैं तो। इवन इंडिया तो है ही है, यूरोप है, और यूरोप की बहुत सारी कंट्री के साथ ट्रीटी हैं, उनमें भी आप सेटल हो सकते हैं। तो जो बच्चे साउथ अमेरिकन कंट्रीज़ में MBBS करने के लिए जाते हैं, वहाँ पर जो कैरेबियन कंट्रीज़ में कौन से बच्चे आते हैं जो साथ में लगे हुए हैं, नॉर्थ अमेरिका हो गया, वहाँ के बच्चे आते हैं, यूएसए के, कनाडा के, या साउथ अमेरिका के साथ में लगी हुई छोटी छोटी कंट्रीज़ हैं, उनके बच्चे वो कैरेबियन कंट्रीज़ में जाते हैं, क्योंकि वहाँ पे भी एडमिशन क्राइटेरिया ईजी है। प्राइवेट लोगों ने वहाँ पर कॉलेज खोले हुए, इवन गुजराती हैं काफ़ी, पटेल हुए, सिंधी हुए, उनके अपने MBBS के कॉलेज हैं इन कैरेबियन कंट्रीज़ में प्राइवेट। तो उनमें मैं बिल्कुल रिकमेंड नहीं करता कि आपको वहाँ पर जाना चाहिए। पच्चीस पच्चीस हज़ार डॉलर की फ़ीस है साल की, वो ओनली टाइम बेस्ड और मनी बेस्ड है, बट उसमें मोटिवेशन दी जाती है कि आपको वहाँ से हम U S M L E first second third सब कुछ करा देंगे, यूएसए का वीज़ा लगा देंगे, आप वहाँ पे प्रैक्टिस करेंगे, इस इस तरह तरह की मोटिवेशन दी जाती है। तो अगर आपका डेस्टिनेशन यूरोपियन कंट्रीज है, शेंगन कंट्री से MBBS करने का है, तो आप इमीडिएटली आज से ही अपनी तैयारी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दें, क्योंकि बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ ने अपने पोर्टल खोल दिए हैं जिन बच्चों ने अगस्त सितंबर में इन कंट्रीज़ में MBBS के लिए जाना है। तो लेट मत करें, क्योंकि बहुत सारे प्रोसीजर हैं, बहुत सारी चीज़ों को फॉलोअप करना पड़ता है। तो अगर आपकी इंक्वायरी किसी भी कंट्री से MBBS करने की है तो आप Crown Immigration की गाइडेंस जरूर ले सकते हैं। Crown Immigration को इस फील्ड में बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है। तो लास्टली मेरी यही रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस टाइप की डेली इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखना चाहते हैं, क्योंकि मैं डेली एक वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करता रहता हूं, तो उसके लिए आपको एक तो इमीडिएटली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और साथ में लगे हुए बेल आइकन को जरूर पुश करना पड़ेगा, ताकि जो मेरी जितनी भी नई वीडियोस हो सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। तो लास्ट में मेरी यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपको जो मेरी वीडियो अच्छी लगी उसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.